Hello students, welcome in Soni educational coaching centre. I Mukesh Soni. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा लीजिए ताकि नए आने वाले वीडियोस को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आपकी जो ये पोइम है the last bargain, आखिरी सौदा। बार्गेनिंग क्या होती है? बार्गेनिंग वो होती है जब हम किसी के यहाँ सामान लेने जाते हैं, जैसे हम शॉप पे सामान लाने गए और शॉप वाले ने हमें कहा कि नहीं ये चीज़ मैं फाइव हंड्रेड की दूंगा, और हम उसे कहते हैं कि नहीं हम आपको फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ देंगे, तो इस तरीके से इसको क्या बोलते हैं? बार्गेनिंग बोलते हैं। अब bargain is an agreement. Bargain क्या होता है? एक समझौता होता है इन विच बोथ पार्टी, जिसमें जो दोनों पार्टीज होती हैं promise to do something for each other, एक दूसरे के लिए कुछ ना कुछ करने का वादा करती हैं। Someone is looking for work, इसमें कोई व्यक्ति है जो काम की तलाश के लिए घूम रहा है, वेटिंग टू बी हायर्ड, और वो इंतजार कर रहा है कि कोई उसे ले जाए। He strike a bargain but thinks it worthless, वो कई सारे समझौते करता है लेकिन जब उसे पता लगता है कि इनकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई कीमत नहीं है, वो वर्थलेस है, बेकार है उसके लिए। ही ट्राइज ट्वाइस अगेन, वो दो बार पहले भी कोशिश करता है, बट डजेंट लाइक आइदर, परंतु उसे कुछ भी पसंद नहीं आता। फाइनली अंत में इन the last bargain, जो उसका आखिरी सौदा होता है, when he is hired for nothing, कि उसे जब हायर किया जाता तो उसके बदले में उसे कुछ भी नहीं दिया जाता, what ever, इसके बदले he is happy as never before, वो उतना खुश होता है जितना वो पहले कभी भी नहीं था। What is the bargain, अब देखो कि वो समझौता क्या है, and why is it the best, और ये सबसे अच्छा क्यों था। Let's read our poem. Come and hire me, आओ और मुझे ले जाओ। I cried, मैं चिल्लाया कि कोई आ जाओ और मुझे नौकरी पे रख लो, मुझे ले जाओ। In the while in the morning, सुबह सुबह में, I was walking on the stone paved road, कि जो एक पथरीला रास्ता था उस पथरीले रास्ते के ऊपर मैं चल रहा था और मैं चिल्ला रहा था कि कोई आ जाओ और मुझे ले जाओ। स्वॉर्ड इन हैंड, स्वॉर्ड होती है तलवार, हाथ में तलवार लेकर the king, Raja, came in his chariot, chariot होता है रथ, कि हाथ में तलवार लेकर राजा रथ पर बैठकर आया। ही हेल्ड my hand, उसने मेरा हाथ पकड़ा, एंड सेड, और कहा, I will hire you with my power, मैं मेरी ताकत के साथ तुम्हें ले जाऊंगा। But his power counted for naught, परंतु उसकी जो पावर थी उसकी कोई कीमत नहीं थी। And he went away in his chariot, और वो अपने रथ में वापस चला जाता कि उसकी ताकत का मेरे पे कोई भी असर नहीं हुआ। यहाँ पे इन लाइनों के अंदर ये पता लगता है कि जो पोइट है वो ये कहना चाहता है कि किसी की भी पावर हमेशा नहीं रहती।
In the heat of the mid day, दोपहरी में, मिड डे की गर्मियों की दोपहरी के अंदर, the house stood with shut door, कि सबके घरों के दरवाजे बिल्कुल बंद थे। आई वंडर्ड, मैं घूम रहा था, along the crooked lane, crooked lane होती है टेढ़ा मेढ़ा रास्ता, कि टेढ़ी मेढ़ी गलियों के अंदर मैं घूम रहा था। एन ओल्ड मैन, एक बूढ़ा आदमी, came out with his bag of gold, अपना एक थैला था उसके अंदर गोल्ड भरा हुआ था, वो लेकर वो बाहर आया। ही पॉन्डर्ड एंड सेड, वो आया, उसने कुछ सोचा और फिर वो बोला, I will hire you with my money, मैं तुम्हें मेरे पैसों के साथ खरीद लूँगा। He weighed his coin one by one, उसने एक एक करके अपने सिक्कों को तोला। बट I turn away, परंतु मैं वहाँ से वापस मुड़कर चला गया। इट मीन्स कि जो पैसा होता है वो भी हमेशा के लिए नहीं रहता। इन द इवनिंग, सायकाल में, the garden hedge was all flowers, कि जो हेज होती है, किनारे होते हैं, गार्डन के जो किनारों पे बहुत सारे फ्लावर्स खिले हुए थे। द फेयर मेड, एक खूबसूरत सी जो मालिन थी, केम आउट एंड सेड, बाहर आई और उसने कहा, I will hire you with a smile, मैं तुम्हें मेरी मुस्कुराहट के साथ खरीद लूँगी। हर स्माइल पेल्ड, उसका जो स्माइल थी वो पीली पड़ गई, एंड मेल्टेड इनटू टीयर्स, और आंसुओं में बदल गई। And she went back alone into the dark, और वो क्या हो जाती है, वापस अंधेरे में चली जाती है। यहाँ कवि का कहने का मतलब ये है कि किसी की खूबसूरती भी हमेशा के लिए नहीं रहती। The sun glisten on the sand, जो सूरज है वो मिट्टी के कणों के ऊपर चमक रहा है। And the sea waves broke waywardly, और जो समुद्र की लहरें हैं वो क्या कर रही हैं, बेतर बेतरतीब तरीके से इधर उधर वो बिखर रही है। A child sat playing with shells, shells होती है कौड़ियाँ, कि एक छोटा बच्चा है वो कौड़ियों के साथ खेल रहा है। ही रेज हिज हैंड, उसने अपना हाथ उठाया, एंड सीम्ड, और ऐसा प्रतीत हो रहा था, टू नो मी, कि मुझे जानता है, एंड सेड, और उसने कहा, I hire you with nothing, मैं तुम्हें खरीद लूँगा पर इसके बदले मैं तुम्हें कुछ नहीं दूँगा। From henceforward that bargain struck in child play made me a free man. और ये जो सौदा था वो क्या हो गया, हमारे बीच पक्का हो गया। मैं उस बच्चे के साथ खेलने लगा और मैंने स्वयं को कैसा पाया, एक फ्री मैन के रूप में पाया। ये जो पोइम है ये रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखी हुई है और उन्होंने इस पोइम के थ्रू एक मैसेज दिया है कि इंसान की ताकत, उसका धन, उसकी दौलत, उसकी खूबसूरती कभी भी फॉर एवर टाइम के लिए नहीं रहती, लेकिन अगर वो आज़ादी से अपना जीवन जीता है तो वो अपनी लाइफ में सब कुछ कर सकता है।